हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Facebook के ट्रेंड्स एंड क्वेश्चन के बारे में जो Facebook में 2022 में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। सो, बिना देर शुरू करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है what are the most popular topic on Facebook. तो Facebook में इस टाइम पे सबसे पॉपुलर टॉपिक कौन से हैं? सो, आंसर है ये म्यूज़िक और टेलीविज़न। मैं आपको रीज़न भी देना चाहूँगा कि ये दोनों टॉपिक इतने पॉपुलर क्यों हैं, क्योंकि कोरोना वायरस के टाइम के बाद से लोग सबसे ज़्यादा ऑनलाइन आ गए हैं, स्पेशली जियो के टाइम से और कोरोना वायरस के टाइम पे। तो जो लोग ऑनलाइन आ गए हैं वो लोग वीडियो की क्लिप वगैरह, कोई सीरियल चल रहा है उसकी क्लिप डाल दिया, कोई डांस का शो है उसकी क्लिप डाल दिया, इंडियन आइडल के शो की डाल दिया, कपिल शर्मा के डाल दिया। तो इस टाइप की छोटी छोटी क्लिप्स वीडियो को प्रमोट करते हैं Facebook वगैरह में, तो लोग उसको ज़्यादा इंगेजिंग करते हैं। ऑल्दो उसकी ऑडियंस बहुत ज़्यादा साइज है, इसलिए ये सबसे ज़्यादा टॉपिक पॉपुलर हैं। सो ये दो टॉपिक इस टाइम पे हॉट चल रहे हैं। अगर आप इन पर वीडियो बनाते हैं ज़रूर आपके चैनल, आपके पेज और आपकी जो परफॉर्मेंस है वो जल्दी जल्दी ग्रोथ आ सकती है। इनके मीम्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते हैं बहुत जल्दी Facebook पे। तो अगला क्वेश्चन है how do you find the trending content on Facebook. तो मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट टूल है वो है बज़ सुमो। बज़ सुमो एक पेड टूल है, बट आपको फ्री में भी वो दिन में तीन बार सर्च करने के देता है along with the hashtag. And even Facebook नहीं, आप किसी भी सोशल मीडिया का चैनल का यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है एवरीवन, जो भी मार्केटर्स हमारे ट्राई कर रहे हैं, एक बार बज़ सुमो को ज़रूर ट्राई करिए, बहुत अच्छा टूल है। दूसरा टॉपिक है गूगल। दूसरा आप कंटेंट ढूंढ सकते हैं गूगल ट्रेंड से। गूगल ट्रेंड के बारे में एक सेपरेट वीडियो मैं पूरी बना दूंगा कि कैसे आप उसमें से स्टैट्स वगैरह निकाल सकते हैं, कैसे आप ग्राफ को एनालिसिस कर सकते हैं, कैसे आप डेमोग्राफिक वे से निकाल सकते हैं कि इंडिया के कौन से स्टेट में ये टॉपिक सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो आप इवन अपनी नीश के अराउंड, अपने कीवर्ड के अराउंड कंटेंट भी लिख सकते हैं। इवन बहुत सारी चीज़ें आपको एनालिसिस करने के लिए मिल जाएगी जो आप I am sure अपने मैनेजमेंट को या अपने जो भी कंपनी में आप काम करते हैं वहाँ पे आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगला टॉपिक है, अगला इसी में जो आप ढूंढ सकते हैं वो है YouTube। YouTube एक बहुत पावरफुल टूल है, करोड़ों लोग YouTube पे डेली वीडियो डालते हैं। उनमें से आप एक रेलेवेंट टॉपिक पिक करके आपको आप उसके अराउंड कंटेंट को डेवलप कर सकते हैं। बेसिकली नया कंटेंट कभी आता नहीं है, आप कंटेंट को रीपर्पज़ भी कर सकते हैं एक डिफरेंट फॉर्म से। लाइक वीडियो को फॉर्मेट ट्रांसलेट कर दिया अपने पोस्ट में, क्राउजल में या एनी अदर जिफ टाइप के फॉर्मेट में, तो ये भी एक ऑप्शन है। लास्ट ऑप्शन बचता है हमारा आंसर द पब्लिक. ये मेरा खुद का पर्सनल ओपिनियन है। यहाँ पे एक answer the public dot com एक वेबसाइट है, वहाँ पे जाके अगर आप अपना कीवर्ड डालेंगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस दे देगा। बेसिकली कई बार हम डिमांड जनरेट नहीं करते, हम डिमांड को क्रिएट भी करते हैं। तो डिमांड क्रिएट करने के लिए भी ये एक टूल आप यूज़ कर सकते हैं। देखिएगा आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस मिलेंगे जो मार्केट में इस टाइम पे अभी पॉपुलर नहीं है, बट वो आने वाले टाइम में पॉपुलर हो सकते हैं, आप उसको पुश कर सकते हैं। देखिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, what will happen on Facebook in 2022। तो 2022 में Facebook में क्या होने वाला है? नो डाउट वीडियो वहाँ का एक नंबर वन प्लेटफॉर्म है जो कि ट्रेडिशनल कंटेंट को कम्प्लीटली रिप्लेस कर देगा। लोग अपने ब्रांड की वीडियो बना बना के डालते हैं और उसको ज़्यादा प्रमोट करते हैं, जिससे उनका बिजनेस को एक नई स्ट्रेंथ भी मिलती है और नई पॉपुलैरिटी भी मिलती है। तो ब्रांड को अपने अकाउंट को वीडियो स्ट्रीमिंग के लिए Facebook या Instagram लाइव पे आना पड़ेगा और वो कुछ नई स्ट्रेटजी करते हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी ये कहता है कि जो वीडियो जो ब्रांड ये वेबिनार करके लाइव वीडियो वहाँ पे डालता है, उनके लिए Facebook खुद ऑर्गेनिकली भी प्रमोट करता है, दो तीन घंटे भी उसको प्रमोट करता रहता है। लाइव वीडियो ख़त्म हो जाती है, आप स्टॉप कर देते हैं, बैठ जाते हैं अपने सिस्टम में, दूसरा काम करने लग जाते हैं, लेकिन फिर भी ऑर्गेनिकली Facebook उन वीडियोस को प्रमोट करता रहता है, तो उसमें लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ये सब आते ही रहते हैं। तो इससे भी एक नई ब्रांड की मिलती है। एक्चुअली एक नया चीज़ भी है, क्योंकि हर हर ब्रांड पोस्टिंग करता है, बट अगर आप उस पर लाइव आते हैं तो आपके ब्रांड को पॉपुलैरिटी ज़्यादा मिलती है, क्योंकि सब वही कर रहे हैं, आप भी वही करेंगे तो फिर कैसे Facebook को क्लासीफाई करेगा या कैसे कोई प्लेटफॉर्म क्लासीफाई करेगा कि ये ब्रांड ज़्यादा अच्छा है, वो ब्रांड ज़्यादा अच्छा है। तो उनका लाइव जो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है, बहुत लोग यूज़ करते हैं, बहुत बेनिफिट करता है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the purpose of Facebook in 2021? तो Facebook का पर्पस क्या था? Facebook पे लगभग 200 मिलियन से ज़्यादा स्मॉल बिजनेसेस Facebook टूल का यूज़ करते हैं एज अ बिजनेस पर्पस में। वो क्या करते हैं, Facebook में अपना पेज बनाते हैं जिसे हम बिजनेस पेज बोलते हैं, अपने कंटेंट की इन्फॉर्मेशन पब्लिश करते हैं और अपनी इन्फॉर्मेशन, नई नई स्कीम और जो नए नए उनके प्रोडक्ट्स वगैरह वेरिएशन के साथ लॉन्च होते रहते हैं, उस प्रोडक्ट और सर्विस को वो प्रमोट करते रहते हैं। सो, यही पर्पस था Facebook का 2021 में और 22 में भी I am sure यही रहने वाला है। तो ये इस तरीके के क्वेश्चंस वहाँ पे Facebook में ज़्यादा ट्रेंडिंग में चलते हैं। What are the hot topic right now? सबसे ज़्यादा इस टाइम पर हॉट टॉपिक कौन सा है बिल्कुल अभी करेंटली ही जून मंथ में, तो वह है कोरोना वायरस, वर्ल्ड बैंक और डब्ल्यू एच ओ। आप जानते ही हैं कोविड के टाइम से कोरोना वायरस कितना पीक पे है, तो अभी भी वहाँ पे इस टाइप के मीम्स, वीडियोज़ और इससे related health and benefit, pros and cons सब चलता रहता है, इनका चलता रह रहा है जो भी सोशल मीडिया में हो रहा है। तो ये तीन टॉपिक अभी इस टाइम पे हॉट टॉपिक हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। What are the content best on Facebook? तो नो डाउट I am sure इसका आंसर सबको पता होगा, video is a champion of all the content on Facebook. So video को लोग ज़्यादा बेटर वे से कंज्यूम करना पसंद करते हैं बजाय कि एनी अदर प्लेटफॉर्म। आप खुद भी समझते हैं कि कंटेंट को रिटर्न पड़ा हुआ उसको पढ़ना समझना एज़ कंपेयर टू वीडियो, क्योंकि वीडियो में ग्रास्प नॉलेज कम हो जाती है, हमारा ब्रेन कम वर्क करता है, उसको विजुअल कंटेंट मिलता है, तो विजुअल कंटेंट में वो जल्दी से अच्छे से ग्रास्प कर पाता है, समझ पाता है यूज़र। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। What are the challenges does Facebook face in the future? तो Facebook को पॉलिटिकल चैलेंजेस और प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है, जैसे ट्विटर को करना पड़ा था। आपने देखा होगा हाल ही में इलोन मस्क ने ट्विटर को परचेज कर लिया है, सो इससे उसकी पॉपुलैरिटी और ज़्यादा बढ़ी है। बट हाँ, ऐसे ही पॉलिटिकल जो इश्यूज़ होते हैं, रेगुलेटरी होते हैं, कंटेंट को लेकर, उसके मॉडरेशन को लेकर कि किसी ब्रांड की हानि ना हो या कोई भी गलत सलत वीडियो उस पर ना डल जाए, तो ये पॉलिटिकल के नज़रों में आ सकता है। तो दूसरा जो उसको चैलेंज फेस करना पड़ सकता है वो है कंपटीशन अमंग अलग से जो चैनल है, जैसे अभी Instagram आ गया तो वो आधी ऑडियंस Facebook की जो थी वो Instagram पे चली गई थी। फिर जैसे टिकटॉक अभी बैन हो गया, अभी तो फ़िलहाल टिकटॉक बैन हो गया, बट जब टिकटॉक था तो कुछ ऑडियंस टिकटॉक पे भी चली गई थी। तो इस तरह के कंपटीशन जो दूसरे ब्रांड आते रहते हैं, जो दूसरे प्लेटफॉर्म अपने यूज़ करते रहते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा इसका चैलेंजेस रहता है। ये तो Facebook को ये आता रहेगा। Thank you guys, इस वीडियो में इतना ही। हम आपसे फिर मिलेंगे, फिर एक नई वीडियो के साथ आएंगे, फिर एक नए ट्रेंड के साथ आएंगे। तब तक के लिए thank you so much. बने रहिए, खुश रहिए। Thank you.